नमस्कार, मैं हूं निकिता रघुवंशी और स्वागत है आपका MP NEWS के इस खास कार्यक्रम में, जिसमें हम मध्य प्रदेश की राजनीति में विंध्य की जो 30 सीटें इस बार बेहद ही खास मानी जा रही है, इसको लेकर पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने भी मैदान में उतरकर कांग्रेसियों को रिचार्ज करने का काम शुरू कर दिया है। उन्होंने कार्यकर्ताओं को अपने अनुभव का निचोड़ भी साझा किया है। तो जानते हैं हमारे सहयोगी सुनील से कि दिग्विजय सिंह ने विंध्य में अपने कांग्रेस कार्यकर्ताओं को क्या संदेश दिया है। बताइए सुनील।
जी बिल्कुल निकिता, विंध्य की जो 30 सीटें उसको लेकर पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह मैदान में दिखाई दे रहे हैं। वह फिलहाल विंध्य के दौरे पर हैं। बात करें उनके दौरे की तो वह सिंगरौली पहुंचे थे। सिंगरौली के बाद सीधी और शहडोल जिले के फिलहाल में वो दौरे पर हैं। तो इसी दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं को एक विशेष मंत्र दिया। ये पांच सूत्री मंत्र है: संपर्क, संवाद, समन्वय, सामंजस्य और सकारात्मक सोच। तो ये जो पांच सूत्री मंत्र है ये दिग्विजय सिंह ने अपने कार्यकर्ताओं को दिया है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं जो विंध्य की 30 सीटें काफी महत्वपूर्ण हो चुकी है। और फिलहाल में बात करें पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह की, तो दिग्विजय सिंह को करीब करीब छाछठ सीटों की जिम्मेदारी दी गई है। इसमें से उन्होंने टास्क बनाया है कि वो इससे आधी सीटें जीतकर एक बार फिर से कांग्रेस को सत्ता पर काबिज करने के लिए अपना जो काम है वह करें। तो इसको लेकर देख सकते हैं जिस तरह दिग्विजय सिंह ने जो विंध्य की सीटें हैं उस पर अपना मंत्र दिया है और उसको लेकर उनका खास फोकस दिखाई दे रहा है। तो आगामी जो समय है उसमें दिग्विजय सिंह की रणनीति कितनी कारगर साबित होती है यह विंध्य की जनता साबित करेगी। लेकिन फिलहाल में जिस तरह से एक बार फिर से दिग्विजय सिंह मैदान में दिखाई दे रहे हैं और वह विंध्य के रण में अपना जो किला लड़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो यह काफी कुछ महत्वपूर्ण है। जी
पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के साथ साथ सीएम शिवराज सिंह चौहान का भी फोकस इन्हीं सीटों पर जमा हुआ है, तो क्या लगता है आपको शिवराज सिंह चौहान का क्या प्लान है इस मामले में?
जी बात करें आज की तो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज सतना के दौरे पर हैं। इस दौरान वो करीब दो सौ चौरासी करोड़ की सौगात वहां की जनता को देंगे। बात करें जो विंध्य की राजनीति की, तो विंध्य की राजनीति को लेकर वो जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है वो लगातार ध्यान रख रहे हैं। उसको लेकर पिछले दिनों उन्होंने वहां पर हवाई अड्डे की भी सौगात दी और इसी तरह से उन्होंने एक जो विंध्य एक्सप्रेसवे है उसकी भी सौगात दी। ये एक्सप्रेसवे भोपाल से सिंगरौली तक बनेगा और इससे विंध्य की जनता को काफी कुछ लाभ होगा। तो इसी तरह से लगातार हम देख रहे हैं पूर्व मुख्य जो पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह है वह लगातार वहां पर फोकस बनाए हुए विंध्य को लेकर उनका खास फोकस है। तो इसी तरह उनके साथ साथ जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है वह भी लगातार कोशिश कर रहे हैं कि विंध्य की जो उनका पुराना परिणाम है उसको फिर से दोहराया जाए। इस इस जगह बताना चाहूंगा आपको मैं, जो तीस सीटें हैं विंध्य की उसमें चौबीस सीट पर बीजेपी काबिज है और छह सीटों पर कांग्रेस की जीत हुई थी।
जी।
तो इसी तरह से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लगातार प्रयास कर रहे हैं कि बीजेपी का जो पुराना परिणाम है वही एक बार फिर से दोहराया जाए। जी
कांग्रेस और बीजेपी दोनों का ही फोकस इन विंध्य की जो 30 सीटें इन पर बना हुआ है, तो क्या लगता है कि इस बार जो विंध्य की सीटें हैं ये महत्वपूर्ण रण में साबित होगी?
जी बात करें, जैसे हमने आपको पहले बताया कि जो पिछला विधानसभा चुनाव था उसमें 24 सीट पर बीजेपी ने जीत दर्ज की थी, तो बीजेपी के लिए उपजाऊ जमीन दिखाई दे रही है। लेकिन पिछले जो नगरीय निकाय चुनाव की बात करें तो रीवा के जो मेयर पद था वह कांग्रेस के खाते में गया था। तो इस तरह से अब की बार में कांग्रेस और बीजेपी के लिए हम बात करें तो विंध्य का रण काफी महत्वपूर्ण हो जाता है, उसको लेकर उनको फोकस करना बेहद जरूरी है। इसी तरह से हम देखेंगे जो पिछली बार जो मंत्रिमंडल का गठन हुआ था उसमें विंध्य का एक भी व्यक्ति नहीं लिया गया था। तो इसको लेकर काफी कुछ कहा जा रहा है कि जो रीवा जिला विशेष तौर पर कि वहां से भी नहीं लिया, लिया गया था। तो इसको लेकर काफी समय से मांग की जा रही थी कि विंध्य इलाके से जो जनप्रतिनिधि है उनको मौका दिया जाए, लेकिन अब की बार जो ये रण है विंध्य का, ये काफी कुछ महत्वपूर्ण हो जाएगा, क्योंकि कांग्रेस और बीजेपी अब की बार पूरा जोर विंध्य पर लगाती दिखाई देगी और मध्य प्रदेश की राजनीति का एक बड़ा फोकस विंध्य की ओर दिखाई देगा। जी।
धन्यवाद सुनील जानकारी देने के लिए। तो देखिए, हमने जाना कि विंध्य की 30 सीटें किस बार, किस तरह इस बार के चुनाव में जो है तो महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। दोनों ही पार्टियों का ध्यान और फोकस इन्हीं सीटों पर है। आगे भी MP NEWS से आप जुड़े रहिए और देखते रहिए अपडेट्स।